निजीकरण का विरोध जताते हुए आज देश भर के डाक कर्मियों ने एक दिन की हड़ताल पर रहे। शहर के मुख्य डाकघर समेत संभाग के सभी पोस्ट ऑफिस में काम बंद रही। डाक कर्मियों की हड़ताल की वजह से डाक सेवाएं पूरी तरह से ठप रही। डाक विभाग के द्वारा रक्षाबंधन त्यौहार को ध्यान में रखते हुए डाक के जरिए राखी भेजने की व्यवस्था की गई, लेकिन हड़ताल की वजह से इस पर असर देखने को मिला। ट्रेनें रद्द होने की वजह से बड़ी संख्या में बहनें डाकघर राखी पोस्ट करने पहुंची, पर हड़ताल की वजह से उन्हें मायूस होकर लौटना पड़ा। वहीं सुबह से डाक विभाग के कर्मचारियों ने मुख्य द्वार में इकट्ठे होकर प्रदर्शन किया और केंद्र सरकार के खिलाफ नारे लगाए। कर्मचारियों ने मांग की है कि डाक सेवा सबसे पुरानी भारत की सेवा है और सरकार के हर योजनाओं को क्रियान्वयन करने में डाक विभाग हमेशा से अपनी भागीदारी निभाता रहा है। ऐसे में सरकार को चाहिए कि डाक विभाग का निजीकरण का निर्णय वापस ले।
क्यों हड़ताल कर? हाँ हाँ, आज हमारे पूरे भारत में दस ट्रेड यूनियनों की सहयोग से All India Postal Employee Union जो एन एफ पी के बैनर तले कार्यरत हैं, उनके द्वारा अठारह जुलाई दो हज़ार बाईस को एक नोटिस दी गई कि जो आगामी पंद्रह अगस्त के बाद विभाग को निजीकरण का जो आ, जो मुद्दा उठाए हैं गवर्नमेंट ने, उसके लिए हमारे द्वारा नोटिस दी गई कि हम आगामी चार अगस्त को स्ट्राइक पर रहेंगे। परंतु उसमें कुछ साथियों ने आ, सहयोग नहीं कर पाया। फिर पुनः एक आ, एक और नोटिस जारी की गई, मॉडिफिकेशन किया गया और आज दस अगस्त को पूरे देश में एक राष्ट्रव्यापी सांकेतिक हड़ताल विभाग को बचाने के लिए किया जा रहा है।
ये जो काम है जो काफ़ी प्रभावित हो रहा है, उसको लेकर के क्या आप लोग
हमारा, मैं पूरे छत्तीसगढ़ का प्रभारी हूँ यूनियन का। तो मेरे इसमें पांच संभाग आते हैं, सारे ज़िले आते हैं। सारे संभाग और ज़िला में आज पचानवे परसेंट से एबव कार्य प्रभावित हैं, चाहे वो डाक वितरण कार्य हो, चाहे डाक बुकिंग का हो, चाहे मेल का आदान प्रदान हो, चाहे आपका पैसे का लेन देन हो और ऑनलाइन का काम हो, बहुत सारे काम पचानवे परसेंट आपका प्रभावित हुआ है।
आगे आगे क्या आप लोग
देखिए, ये ये तो एक दिन का सांकेतिक हड़ताल था, राष्ट्रीय सांकेतिक हड़ताल था। आगामी समय में जैसे हमारे फेडरेशन जो बोलते हैं एन एफ पी के द्वारा, यदि कोई निर्देश होते हैं कि आगामी हमें इंडेफिनिट स्ट्राइक पर जाना है, तो हम उसकी भी तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि हमारी अस्तित्व के सवाल है और विभाग के बचाने के सवाल है। इसमें हम किसी एनुमरेशन या लाभ या वेतन बढ़ाने की बात नहीं है, केवल विभाग को बचाने के लिए हम आज के दिन अपना बलिदान दे रहे हैं। जी आर साहू, परिमंडल सचिव, छत्तीसगढ़ परिमंडल, छत्तीसगढ़।
क्यों हड़ताल कर? हाँ हाँ, आज हमारे पूरे भारत में दस ट्रेड यूनियनों की सहयोग से All India Postal Employee Union जो एन एफ पी के बैनर तले कार्यरत हैं, उनके द्वारा अठारह जुलाई दो हज़ार बाईस को एक नोटिस दी गई कि जो आगामी पंद्रह अगस्त के बाद विभाग को निजीकरण का जो आ, जो मुद्दा उठाए हैं गवर्नमेंट ने, उसके लिए हमारे द्वारा नोटिस दी गई कि हम आगामी चार अगस्त को स्ट्राइक पर रहेंगे, परंतु उसमें कुछ साथियों ने आ, सहयोग नहीं कर पाया। फिर पुनः एक आ, एक और नोटिस जारी की गई, मॉडिफिकेशन किया गया और आज दस अगस्त को पूरे देश में एक राष्ट्रव्यापी सांकेतिक हड़ताल विभाग को बचाने के लिए किया जा रहा है।
ये जो काम है जो काफ़ी प्रभावित हो रहा है, उसको लेकर के क्या आप लोग
हमारा, मैं पूरे छत्तीसगढ़ का प्रभारी हूँ यूनियन का, तो मेरे इसमें पांच संभाग आते हैं, सारे ज़िले आते हैं। सारे संभाग और ज़िला में आज पचानवे परसेंट से एबव कार्य प्रभावित हैं, चाहे वो डाक वितरण कार्य हो, चाहे डाक बुकिंग का हो, चाहे मेल का आदान प्रदान हो, चाहे आपका पैसे का लेन देन हो और ऑनलाइन का काम हो, बहुत सारे काम पचानवे परसेंट आपका प्रभावित हुआ है।
नाम आगे आगे क्या आप लोग
देखिए, ये ये तो एक दिन का सांकेतिक हड़ताल था, राष्ट्रीय सांकेतिक हड़ताल था। आगामी समय में जैसे हमारे फेडरेशन जो बोलते हैं एन एफ पी के द्वारा यदि कोई निर्देश होते हैं कि आगामी हमें इंडेफिनिट स्ट्राइक पर जाना है, तो हम उसकी भी तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि हमारी अस्तित्व के सवाल है और विभाग के बचाने के सवाल है। इसमें हम किसी एनुमरेशन या लाभ या वेतन बढ़ाने की बात नहीं है, केवल विभाग को बचाने के लिए हम आज के दिन अपना बलिदान दे रहे हैं। जी आर साहू, परिमंडल सचिव, छत्तीसगढ़ परिमंडल, छत्तीसगढ़।
Bilaspur कोटा से Ritesh Gupta, C G vision T V.